नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश है आज 27 जुलाई शाम सात बजे राजस्थान की खास खबरें। भरतपुर के डीग सीएमएचओ कार्यालय में कार्रवाई करते हुए जयपुर एसीबी ने सीएमएचओ के वरिष्ठ सहायक को तीस हजार की रिश्वत लेते रंगे हाथों पकड़ा है। आरोपी ने कर्मचारी पति पत्नी के पक्ष में जांच करने के लिए जांच कमेटी के नाम से चालीस हजार की रिश्वत मांगी, जिसका सौदा तीस हजार में तय हुआ। परिवादी तीस हजार की रिश्वत देने गया तो आरोपी को एसीबी ने रंगे हाथों गिरफ्तार किया। एसीबी जयपुर इकाई को परिवादी ने दी शिकायत में बताया कि उसके और उसकी पत्नी के खिलाफ एक जांच चल रही है। दोनों पति पत्नी के पक्ष में जांच करने की एवज में वरिष्ठ सहायक देवेंद्र सिंह जांच कमेटी के अध्यक्ष और उसके सदस्यों के नाम से चालीस हजार रुपये रिश्वत मांग रहा है। उप महानिरीक्षक रणधीर सिंह के सुपरविजन में एएसपी संदीप सारस्वत के नेतृत्व में शिकायत के सत्यापन के बाद वरिष्ठ सहायक देवेंद्र सिंह को रिश्वत राशि सहित दबोच लिया। झुंझुनू पोक्सो कोर्ट ने नाबालिग से दुष्कर्म मामले में दो आरोपियों को 20 साल की सजा सुनाई है। 14 अक्टूबर 2020 को पीड़िता के परिजनों ने सिंघाना थाने में रिपोर्ट दी कि उसकी नाबालिग पुत्री घर पर परचून की दुकान पर बैठी थी। इस दौरान आरोपी संदीप कुमार निवासी खानपुर आया और कुछ सामान लेकर बोला कि उसका जन्मदिन है, घर पर पार्टी है। आरोपी फुसलाकर पीड़िता को बाइक पर बैठाकर ले गया। रास्ते में दूसरा आरोपी बहादुर गाड़ी लेकर खड़ा था। दोनों आरोपी उसे जयपुर ले गए। विरोध करने पर पीड़िता और उसके परिजनों को मारने की धमकी दी। फिर जयपुर से बहादुर के गांव चारावास आ गए और पीड़िता को करीब डेढ़ महीने तक एक स्कूल में बंद रखकर दोनों ने दुष्कर्म किया। फिर गाजियाबाद ले गए और जबरन कागजों पर हस्ताक्षर करवाए। वहां से अहमदाबाद ले गए। फिर जयपुर आए तो पुलिस ने दोनों आरोपियों को पकड़ लिया और अदालत में चालान पेश किया। प्रदेश के सरकारी इंग्लिश मीडियम स्कूल में काम कर रहे संविदा टीचर्स को एक साल और मिल गया है। उनकी संविदा अवधि खत्म हो रही है, लेकिन शिक्षा विभाग ने आदेश जारी करके उन्हें पद पर बनाए रखने के निर्देश दिए हैं। स्पष्ट है कि चालू नया शिक्षा सत्र भी इन टीचर्स के भरोसे ही अंग्रेजी माध्यम स्कूल संचालित होंगे। कांग्रेस सरकार ने वर्ष 2023 में सहायक अध्यापक लेवल वन और लेवल टू के पद पर संविदा टीचर्स की भर्ती की थी। इस दौरान राज्य भर से सैकड़ों की संख्या में संविदा टीचर्स को नियुक्ति दी गई। इन सभी की संविदा अवधि एक वर्ष रखी गई थी। अब ये संविदा अवधि खत्म हो रही है। ऐसे में माध्यमिक शिक्षा निदेशक आशीष मोदी ने आदेश जारी करके आगामी आदेश तक किसी भी संविदा टीचर को कार्यमुक्त नहीं करने के आदेश दिए हैं। ऐसे समस्त सहायक अध्यापकों को स्कूल में पहले की तरह उपस्थिति देनी होगी।
हरियाणा के करनाल में निसिंग थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले एक गांव से एक नवविवाहिता संदिग्ध परिस्थितियों में लापता हो गई। विवाहिता अपने मायके में रहने आई थी और उसके साथ नकदी व जेवरात भी गायब हैं। परिजनों ने उसकी काफी तलाश की, लेकिन कोई सुराग नहीं लग सका। शिकायतकर्ता पिता ने पुलिस को बताया कि उसकी बेटी की शादी 11 महीने पहले कुरुक्षेत्र जिले के बराना गांव में हुई थी। 13 जुलाई को उसकी बेटी अपने मायके आई थी। रात को वह बिना कुछ बताए घर से चली गई। उसकी बेटी घर से जाते समय ट्रंक में रखी पंद्रह हजार रुपये की नकदी, एक चांदी का पेंडेंट और सोने के आभूषण भी साथ ले गई। उसे शक था कि उसकी बेटी किसी मोबाइल कॉल के संपर्क में है, जिसके चलते वह किसी के साथ जा सकती है। निसिंग पुलिस मामले की जांच में जुट गई है और विवाहिता की तलाश कर रही है। बीकानेर पुलिस ने चोरी और गुम हुए सवा सौ से ज्यादा मोबाइल बरामद किए हैं। ऑपरेशन वायरस के तहत पुलिस ने जो मोबाइल जब्त किए हैं उनकी कीमत करीब 32 लाख रुपए आंकी जा रही है। दूरसंचार विभाग के ऑनलाइन पोर्टल CEIR और पुलिस साइबर सेल पर दर्ज शिकायतों के आधार पर ये मोबाइल जब्त किए गए हैं। एसपी तेजस्विनी गौतम ने बताया कि जिले में कई लोगों के मोबाइल गुम होने की शिकायत दूरसंचार विभाग के ऑनलाइन पोर्टल CEIR पर दर्ज होती है। इसके अलावा पुलिस के साइबर सेल में लगातार मोबाइल चोरी की शिकायत मिल रही है। इनमें अधिकांश मोबाइल महिलाओं, बुजुर्ग, विद्यार्थी व मजदूर वर्ग के थे। ज्यादातर लोगों ने बड़ी मुश्किल से किश्तों पर मोबाइल खरीदे गए थे। पुलिस ने अब तक कुल 125 मोबाइल बरामदगी की गई। बरामदशुदा मोबाइलों को एसपी ने लौटाए तो मोबाइल मालिकों के चेहरे खिल गए। आरपीएससी की ओर से कला, साहित्य, संस्कृति और पुरातत्व विभाग के लिए पुरा लेखपाल के तीन, सहायक पुरा लेखपाल के दो, शोध अध्येता के एक, शोध अधिकारी के एक व रसायनज्ञ के कुल एक व टोटल आठ पदों की परीक्षाओं का आयोजन तीन से पाँच अगस्त 2024 तक अजमेर जिला मुख्यालय पर किया जाएगा। परीक्षाओं में ओएमआर उत्तर पत्र के पांचवें विकल्प को भरने के लिए 10 मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। आयोग सचिव ने बताया, परीक्षा के प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट एवं एसएसओ पोर्टल पर 31 जुलाई 2024 को जारी किए जाएंगे। इस अनुसार अभ्यर्थी यथाशीघ्र प्रवेश पत्र डाउनलोड कर लें। प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध एडमिट कार्ड लिंक के माध्यम से आवेदन पत्र क्रमांक व जन्म दिनांक प्रविष्ट कर डाउनलोड किए जा सकेंगे। बीकानेर जिले में शेयर मार्केट की एक कंपनी द्वारा परिवादी को लगातार फोन कर शेयर मार्केट में बड़ा फायदा पहुंचाने का लालच लगाकर साइबर फ्रॉड करने वालों की तरफ से दिया जा रहा था और अपनी कंपनी को सही साबित करने के लिए सेबी से संबंधित भी नकली ऑनलाइन लिंक को भी बार-बार परिवादी को मैसेज के माध्यम से भेजे जा रहे थे। परिवादी उनकी बात को सही मानकर एक आईपीओ खरीदा, जिस पर परिवादी को करोड़ों रुपए का फायदा होता हुआ दिखाया। लेकिन जब परिवादी ने पैसे निकालने चाहे तो कंपनी की तरफ से फोन आया कि यह पैसे तभी निकलेंगे जब आप एक आईपीओ और खरीदोगे, जिसकी कीमत तेरह लाख है। परिवादी ने कोर्ट की शरण ली। मामले में अधिवक्ता अंकुर शुक्ला ने पैरवी करते हुए पहले साइबर सेल की मदद से फ्रॉड हुए पैसे को सीज करवाया तथा 10 लाख रुपए परिवादी के खाते में पुनः डलवाने के आदेश कोर्ट के माध्यम से करवाए। भीलवाड़ा में हाईवे पर हुए सड़क हादसे में एक बैंक मैनेजर की मौत हो गई। बैंक मैनेजर कार से ड्यूटी के बाद अपने घर लौट रहा था। रास्ते में सड़क पर ऊंट आने से एक्सयूवी टकराकर पलट गई। कराई थाना एसएचओ लक्ष्मी नारायण के अनुसार कारोई थाना क्षेत्र के नौ गांव चौराहे पर देर रात एक एक्सयूवी रोड पर आए ऊंट से टकराकर पलट गई। हादसे में 40 वर्षीय सत्येंद्र सिंह कर्मावत की मौत हो गई। सत्येंद्र शिवम कॉलोनी नर्मदा विहार का रहने वाले थे। परिवार में पत्नी और एक सात वर्षीय बेटी है। शिवम कॉलोनी में सत्येंद्र पत्नी व बच्चों के साथ रहता था। माता पिता गंगापुर में रहते हैं। सत्येंद्र गंगापुर में एचडीएफसी बैंक में मैनेजर थे। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। जोधपुर पुलिस कमिश्नरेट की वेस्ट जिले की पुलिस ने साइबर ठगों के खिलाफ कार्रवाई की। पुलिस ने पाँच लाख रुपए से अधिक की ठगी की राशि पीड़ित के खाते में रिफंड करवाई है। डीसीपी वेस्ट राजेश कुमार यादव ने बताया कि 4 जनवरी को हेमेंद्र सिंह ने दी रिपोर्ट में बताया कि उन्होंने इंस्टाग्राम के जरिए एक ट्रेंडिंग ग्रुप ज्वाइन किया, जिसमें 14 मार्च से लेन देन शुरू किया। कुछ निवेश प्लान में इन्वेस्ट करने के लिए उसकी ओर से आठ लाख इकसठ हजार रुपये डाले गए। जब जरूरत होने पर रुपए वापस निकालने चाहे तो वापस नहीं आए। तब ग्रुप में जुड़े लोगों से संपर्क करने पर पता चला कि उसके साथ धोखा हुआ है। इस पर रिपोर्ट दर्ज करवाई। पुलिस ने बैंक के नोडल अधिकारी से संपर्क कर खाते सीज करवाए। खाते में पाँच लाख चौंसठ हजार पाँच सौ पैंतालीस रुपये की राशि होल्ड करवाकर कोर्ट से आदेश प्राप्त कर प्रार्थी के खाते में रिफंड करवाई गई। डूंगरपुर के बिछीवाड़ा थाना क्षेत्र में नौवीं कक्षा में पढ़ने वाले एक स्टूडेंट का बदमाश अपहरण कर ले गए और मारपीट की। इसके बाद बदमाश उसे छोड़कर भाग गए। गंभीर हालत में वह घर पहुंचा और परिवार के लोगों को आप बीती बताई। स्टूडेंट को डूंगरपुर अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। थाना अधिकारी कैलाश सोनी ने बताया कि सैरवाड़ा गांव का रहने वाला चौदह वर्षीय विपुल गांव के ही सरकारी स्कूल में नौवीं कक्षा में पढ़ाई करता है। वह स्कूल गया था, लेकिन देर शाम तक वह वापस घर नहीं आया। परिवार के लोगों ने उसकी खोजबीन की, लेकिन उसका कोई पता नहीं लगा। वहीं देर रात विपुल गंभीर हालत में घर पहुंचा। बालक ने बताया कि दस युवक गाड़ी लेकर आए और उसे जबरन बैठाकर ले गए। युवकों ने उसके साथ मारपीट की। पुलिस ने रिपोर्ट के आधार पर जांच शुरू कर दी है।
राजधानी जयपुर में इंस्टाग्राम फ्रेंड द्वारा महिला से रेप करने का मामला सामने आया है। मिलने के बहाने होटल में बुलाकर आरोपी इंस्टाग्राम फ्रेंड ने जबरदस्ती की, अश्लील वीडियो बनाकर ब्लैकमेल कर देह शोषण किया। सांगानेर सदर थाने में 28 वर्षीय युवती ने दी रिपोर्ट में बताया कि करीब सात महीने पहले इंस्टाग्राम पर तनुज नामक युवक से चैट हुई थी। बातचीत के दौरान दोनों में दोस्ती हो गई। इसके बाद मोबाइल कॉल पर बात होने लगी। आरोप है कि मिलने के बहाने आरोपी तनुज ने उसे होटल में बुलाया, जहां जबरदस्ती रेप किया और अश्लील वीडियो मोबाइल में शूट कर लिए। किसी को बताने पर अश्लील वीडियो को वायरल करने की धमकी दी। वीडियो से ब्लैकमेल कर मिलने बुलाकर देह शोषण करने लगा। विरोध करने पर आरोपी ने जान से मारने की धमकी दी। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।